नमस्कार, स्वागत है आपका स्टार्ट Investment में। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टाटा के तीन शेयर बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, TATA Group जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा कॉन्ग्लोमरेट है, इस ग्रुप के तीन शेयर जो कि फ्यूचर में आपको MULTIBAGGER रिटर्न्स दे सकते हैं, ज़बरदस्त इनके फंडामेंटल्स हैं, काफ़ी अच्छे खासे ये शेयर्स भाग रहे हैं। इन्होंने प्रीवियस टाइम में भी अपने शेयरहोल्डर के लिए अच्छे खासे प्रॉफिट बना के दिए हैं। और ख़ास इन तीन शेयर में दो शेयर के बारे में बताना चाहूँगा। प्रमोटर खुद यहाँ पे बाइंग करते चले जा रहे हैं, प्रमोटर खुद बाय करते चले जा रहे हैं, यानी कि TATA Group अपने आप में अपने ही शेयर बाय कर रहा है। ये बहुत बड़ी बात होती है किसी भी कंपनी के लिए, क्योंकि आप लोगों को पता है प्रमोटर को ही सबसे ज़्यादा पता होता है कंपनी के बारे में, कंपनी के मैनेजमेंट के बारे में। कुछ तो यहाँ पे बड़ा होने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सबसे जो पहली कंपनी है, एक स्मॉल कैप कंपनी है। अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन यहाँ पे देखा जाए कंपनी का 3,931 करोड़ रुपए का है, 52 वीक का हाई 1,374 रुपए का और 52 वीक का लो चार सौ बासठ रुपए का है। 10 रुपए की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है। अगर यहाँ पे प्रमोटर की होल्डिंग देखी जाए तो 60% की और प्लेजिंग बिल्कुल भी नहीं की गई है। इस छोटी सी कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ अगर आप लोग देखेंगे तो 144% की प्रॉफिट ग्रोथ है, जो कि अपने आप में बहुत बड़ा है। 100% का भी प्रॉफिट अगर ग्रोथ देखने को मिलता है आप लोगों को किसी भी कंपनी के अंदर तो बहुत बड़ी बात होती है। यहाँ पे तो 144% की प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे हुई है कंपनी को। अगर डेट देखें तो 160 करोड़ रुपए का और कंपनी के अंदर पैट बन निकल के आया है 327 करोड़ रुपए का और नेट एनुअल प्रॉफिट भी बन के आया है 220 करोड़ रुपए का। तो ये ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। और सबसे खास बात यहाँ पे आप लोग देखेंगे, स्टॉक का प्राइस टू अर्निंग रेशियो यहाँ देख लीजिए मात्र 12 का है और इंडस्ट्री का पीई है 12.6 का। तो अपनी इंडस्ट्री से भी सस्ते वैल्यूएशन पे ये शेयर मिल रहा है। अगर कंपनी की सेल्स ग्रोथ देखी जाए तो 31% की और कंपनी का आर ओ सी 25% का है और रिटर्न ऑन इक्विटी 20% का है। कंपनी का नाम बताना चाहूँगा टाटा मेटालिक्स लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे 100 शेयर से आप लोग शुरुआत कर सकते हैं। इवन अगर 100 शेयर ज़्यादा हो जाते हैं तो हर महीने 10-10 शेयर से शुरुआत आप लोग यहाँ पे कर सकते हैं। तो टाटा मेटालिक्स लिमिटेड, जैसे कि नाम से ही पता लग रहा है आप लोगों को, ये कंपनी इंडिया की एक लीडिंग कंपनी है पिग आयरन मैन्युफैक्चरिंग में। प्रोड्यूसर में मान लीजिए पिग आयरन, अ, जो प्रोड्यूस करती हैं उन कंपनियों में इंडिया में सेकंड नंबर पे ये कंपनी आती है टाटा मेटालिक्स लिमिटेड। और साथ ही साथ डी आई पी यानी कि डक्टाइल आयरन पाइप्स की मैन्युफैक्चरिंग में भी ये कंपनी बहुत आगे है। तो इस इंडस्ट्री का कहाँ पे मेनली यूज़ होता है तो आप लोग देख लीजिए, वाटर इंफ्रास्ट्रक्चर इंडस्ट्री में काफ़ी अच्छा खासा यूज़ इनका होता है। तो टाटा मेटालिक्स लिमिटेड पहला शेयर है।
तो अब हम लोग टाटा मेटलिक्स के यहाँ पे कुछ प्रोज और कुछ कॉन्स आप लोगों को बताना चाहेंगे। सबसे पहले देख लीजिए, कंपनी जो है अपना डेट जो है रिड्यूस कर रही है, बहुत ही अच्छी बात है किसी भी कंपनी के मैनेजमेंट के लिए। साथ ही साथ company is almost debt free, company is expected to give good quarter और कंपनी का पिछले तीन सालों का आरओई का रिकॉर्ड देखेंगे तो 23% परसेंटेज से ज़्यादा का है। लेकिन एक चीज़ जो कि यहाँ पे थोड़ा सा कॉज ऑफ कंसर्न है वो है कि सेल्स ग्रोथ थोड़ी सी कम है 6.63 परसेंटेज की पिछले पाँच सालों का एवरेज। आगे बढ़ते हैं, कंपनी के सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। यहाँ पे कंपनी के सेल्स देख लीजिए, 2019 में 2155 करोड़ रुपए, 2020 में 2051 करोड़ रुपए और 2021 में 1917 करोड़ रुपए, यानी कि कंपनी की जो सेल्स है वो डिक्रीज़ हुई है। लेकिन कंपनी के ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर आप लोग देखेंगे तो 2020 में दो सौ पिचासी करोड़ रुपए का था, जो कि इंक्रीज़ होके 390 करोड़ रुपए का हो गया है 2021 में। और इसीलिए कंपनी की जो प्रॉफिट ग्रोथ है 144 परसेंटेज की है, यानी कि कंपनी के प्रॉफिट में अच्छा खासा इजाफा यहाँ पे हुआ है। शेयर होल्डिंग पैटर्न, जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा था, कंपनी के प्रमोटर ने खुद खरीदारी की है यहाँ पे, भले ही सितंबर 2020 के क्वार्टर में की हो, लेकिन कंपनी के प्रमोटर ने खुद शेयर खरीदे हैं, बहुत बड़ी बात है। पहले कभी 2018 में देख लीजिए 50% हुआ करता था प्रमोटर के पास, अभी 60 परसेंटेज है यहाँ पे प्रमोटर के पास। उसके अलावा FII के पास लगभग एक प्रतिशत, DII देखेंगे तो थर्टीन परसेंटेज और पब्लिक के पास 25 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है। टाटा मेटालिक्स लिमिटेड आज की डेट में एक हज़ार दो सौ पैंसठ रुपये पे ये क्लोज हुआ है और पिछले पाँच सालों में एक सौ चौंसठ प्रतिशत के रिटर्न जनरेट करके दे चुका है। तो पहला शेयर है, दस दस शेयर करके हर महीने आप लोग बाय यहाँ पे कर सकते हैं और लॉन्ग टर्म में अच्छे खासे रिटर्न्स बनते हुए यहाँ पे दिखाई देंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरी कंपनी जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड है। आप लोग, आप लोगों को अंदाज़ा हो ही गया होगा कि TATA Group की कौन सी ऐसी कंपनी है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है उनचालीस हज़ार सात सौ अट्ठानवे करोड़ रुपए का। अगर 52 वीक का हाई देखा जाए तो एक सौ तैंतीस रुपये का और 52 वीक का लो 46 रुपीज़ का है। डिविडेंड यील्ड कंपनी की अच्छी खासी है 1.24 परसेंटेज की और एक रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है। अगेन कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ देख लीजिए 159 परसेंटेज की प्रॉफिट ग्रोथ बन के आई है। अगेन देख लीजिए, इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि TATA Group के तीन MULTIBAGGER Stocks आप लोगों को मैं यहाँ पे बता रहा हूँ। यहाँ पे अगर देखा जाए तो कंपनी का अच्छा खासा डेट है। ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी का नाम बताते ही आप लोगों को पता लग जाएगा। फ्री कैश फ्लो भी अच्छा खासा है, छः हज़ार छः सौ इकहत्तर करोड़ रुपए का। प्रमोटर की होल्डिंग 46 परसेंटेज की है और कंपनी का अगर यहाँ पे देखा जाए नाम तो टाटा पावर कंपनी लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, कंपनी कौन-कौन से सेक्टर में काम कर रही है? रिन्यूएबल एनर्जी, बैटरी के सेगमेंट में, साथ ही साथ पावर ट्रांसमिशन के फील्ड में काम करती है और सबसे खास जो इसका इन है वो है सोलर एनर्जी। जी हाँ दोस्तों, सोलर एनर्जी आप लोगों को पता ही है, धीरे धीरे फॉसल फ्यूल, फॉसिल फ्यूल से सारी की सारी इंडस्ट्रियाँ अब रिन्यूएबल एनर्जी की तरफ चलती चली जा रही हैं। रिन्यूएबल एनर्जी को एक अच्छा खासा एज फ्यूचर में मिलता हुआ दिखाई देगा। और टाटा पावर कंपनी लिमिटेड इस फील्ड में अच्छा खासा काम कर रही है, वो भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। इनका विज़न देख लीजिए, क्लियरली इन्होंने कहा है कि ग्रीन एनर्जी कैपेसिटी जो 2025 तक ये 60 परसेंटेज कर देंगे अपने टोटल पावर जनरेशन का, 80 परसेंट कर देंगे 2030 तक। और इन्होंने कहा है कि जो थर्मल एनर्जी है, थर्मल प्रोजेक्ट हैं, उनको टोटल फेस आउट कर देंगे 2050 तक। तो अच्छा खासा इनका ये प्रोजेक्ट है, ये अच्छा खासा इनका विज़न है क्लीन एनर्जी के लिए, और इसीलिए ये कंपनी एक Multibagger स्टॉक यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। कंपनी की सेल्स और कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। यहाँ पे कंपनी की सेल्स देख लीजिए, 2020 में उनतीस हज़ार एक सौ छत्तीस करोड़ रुपए का और 2021 में बत्तीस हज़ार चार सौ अड़सठ करोड़ रुपए का है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात की जाए तो 2020 में छः हज़ार सात सौ तिरासी करोड़ रुपए के और 2021 में देखा जाए यहाँ पे तो छः हज़ार सात सौ बहत्तर करोड़ रुपए के। तो कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस देती चली जा रही है। अगेन शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाना चाहूँगा, प्रमोटर के पास कभी 33 परसेंटेज की शेयर होल्डिंग हुआ करती थी, जो कि मार्च 2020 के क्वार्टर में देख लीजिए 46 परसेंटेज की है, यानी कि प्रमोटर ने खुद यहाँ पे शेयर होल्डिंग खरीदी है। FII के पास लगभग बारह प्रतिशत, DII के पास बीस प्रतिशत और पब्लिक के पास भी बीस प्रतिशत की शेयर होल्डिंग बनी हुई है। टाटा पावर कंपनी लिमिटेड पिछले पाँच सालों में मात्र 72 परसेंटेज के रिटर्न कंपनी ने जनरेट किए हैं और आज की डेट में एक सौ चौबीस रुपये पे कंपनी क्लोज होती हुई दिखाई दी है। साथ ही साथ एक चीज़ कहना चाहूँगा, स्टॉक्स को बाय और सेल करने के लिए आप लोगों के पास एक डीमैट अकाउंट होना चाहिए और डीमैट अकाउंट ओपन करने के लिए Upstox, Zerodha, Angel Broking और aliceblue चारों के लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। चारों के लिंक पे क्लिक करें, अकाउंट ओपन करें और एंजॉय करें चारों की सर्विसेज। चलिए आगे बढ़ते हैं और लास्ट कंपनी आप लोगों को बताना चाहूँगा TATA Group के, और अगेन ये सबसे बड़ा Multibagger शेयर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस इसका आज की डेट में भी लगभग बहुत ऊपर ये उछला है। जब ये शेयर सोलह सौ या सत्रह सौ रुपये के आसपास था तभी जाके आप लोगों को ये शेयर बताया गया था। अगर देखेंगे हम लोग मार्केट कैपिटलाइजेशन कंपनी का तो सत्ताईस हज़ार दो सौ छब्बीस करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। IT industry से रिलेटेड ये शेयर है। टीसीएस बिल्कुल भी मत समझिएगा क्योंकि टीसीएस का मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा है और ये तो बहुत छोटी कंपनी है टीसीएस के सामने। अगर इसका 52 वीक का हाई देखेंगे तो 4500, अगर 52 वीक का लो आठ सौ पिचासी का। आज इसने अपना नया 52 वीक का लो बनाया, हाई बनाया है सॉरी, वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। आरओसी देख लीजिए forty percentage, return on equity twenty nine percentage का और दस रुपये की फेस वैल्यू वाला ये शेयर है। तो फ्यूचर में जिस तरह से इसका मार्केट प्राइस बढ़ रहा है, लग लग रहा है कि यहाँ पे क्या आप लोगों को Split भी मिल सकता है। यहाँ पे देखेंगे डेट तो मात्र तिहत्तर करोड़ रुपए का और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स तीन सौ पैंसठ करोड़ रुपए का, तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है। दो कंपनियां डेट फ्री कंपनियां बताई, दो कंपनियां जहाँ पे कि प्रमोटर अपने शेयर होल्डिंग बढ़ा रहे हैं। यहाँ पे देखेंगे टाटा इलेक्सी लिमिटेड। जी हाँ दोस्तों, ये आईटी से रिलेटेड शेयर है। टीसीएस का छोटा भाई इसको आप लोग कह सकते हैं। TATA Group का एक ये डार्क हॉर्स है जो कि फ्यूचर में आप लोगों को MULTIBAGGER रिटर्न्स देते हुए दिखाई देगा और इसने हाल ही में पिछले एक साल में MULTIBAGGER रिटर्न्स दिए हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। चलिए कंपनी के कुछ प्रोज देख लेते हैं। Company is almost debt free. Company के 3 सालों का आरओई का रिकॉर्ड देख लीजिए 29% से ज़्यादा का, और डिविडेंड पे आउट रेशियो भी कंपनी का अच्छा खासा है। अपनी बुक वैल्यूएशन लेकिन प्रीमियम वैल्यूएशन पे ये शेयर मिल रहा है और सेल्स ग्रोथ भी कंपनी की थोड़ी सी कम है, यहाँ पे 11% अगर 5 सालों का एवरेज निकाला जाए। लेकिन जिस तरह से ये छोटी सी कंपनी है, मुझे नहीं लगता है कि ये कौन से हैं, इस तरह से यहाँ पे देखे नहीं जाने चाहिए क्योंकि पॉजिटिविटी इस कंपनी के अंदर बहुत ज़्यादा है। कंपनी की सेल्स और ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे देख लीजिए आप लोग। सबसे पहले 2020 में 1610 करोड़ रुपए की सेल्स हुई थी, जो कि 2021 में इंक्रीज होकर 1826 करोड़ रुपए हो गई। अगेन ऑपरेटिंग प्रॉफिट देख लीजिए 351 करोड़ रुपए का था 2020 में और 2021 में 524 करोड़ रुपए का, ऑलमोस्ट डबल हो गया। तो कंपनी का जो परफॉर्मेंस है अच्छी खासी है, बढ़ती चली जा रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देख लीजिए, यहाँ पे प्रमोटर के पास 44% की share holding, FII 12%, DII ने यहाँ पे शेयर होल्डिंग बढ़ाई है 5% और पब्लिक के पास 38% की शेयर होल्डिंग है। कंपनी का नाम टाटा इलेक्सी लिमिटेड। आज की डेट में देख लीजिए कंपनी चार हज़ार पाँच सौ चार रुपये पे क्लोज हुई है, नया 52 वीक का हाई इसने बनाया और तीन परसेंटेज ऊपर भागी है ये, थ्री प्रतिशत, तीन प्रतिशत। तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोग शेयर जो है बहुत ऊपर भागा है। ऐसा क्यों? क्योंकि कंपनी के रिजल्ट्स क्वार्टर वन के आज की डेट में डिक्लेयर होने वाले हैं, लेकिन जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तब तक रिजल्ट डिक्लेयर इसके नहीं हुए हैं। तो ये तीन शेयर हैं ज़बरदस्त, देख लीजिए पिछले 5 सालों में 441% के रिटर्न कंपनी ने जनरेट करके दे चुकी है। तो ये तीन शेयर थे जो कि फ्यूचर में MULTIBAGGER रिटर्न्स आप लोगों को आसानी से दे सकते हैं TATA Group के। TATA Group जो कि अपने आप में एक बहुत बड़ा ग्रुप है। साथ ही साथ एक चीज़ कहना चाहूँगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बगल में जो बेल का आइकन है उसे प्रेस कर दीजिएगा। इससे होगा क्या कि शेयर मार्केट के लेटेस्ट अपडेट आप लोगों तक पहुंचते रहेंगे और हम लोगों को भी इंकरेजमेंट मिलेगा और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने के लिए। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।